Hello students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पे। आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सके। तो आज हम लोग फंगस की आखिरी क्लास के बारे में डील करने वाले हैं, जिसका नाम है Deuteromycetes. Deuteromycetes को या Deuteromycetes को हम लोग फंगस इम्परफेक्टाई कहते हैं। इसको पढ़ने से पहले मैं आपको लास्ट क्लास का एक क्विक सा रिवीजन देना चाहती हूँ। लास्ट क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था स्मट के बारे में, जो कि काले कलर के स्पोर्स प्रोड्यूस करते हैं। और जो है दो टाइप के स्मट होते हैं, एक होता है कॉम्पैक्ट स्मट, एक होता है लूज स्मट। जनरली स्मट जो है कौन सी स्पीशीज प्रोड्यूस करती है, वो ऑस्टिलोगो की जीनस की बहुत सारी स्पीशीज हैं, वो स्मट इन्फेक्शन प्रोड्यूस करती हैं। उसके बाद मैंने आपको अलग अलग प्रकार के मशरूम्स पढ़ाए थे, जिसमें मैंने एडिबल मशरूम पढ़ाए थे, एगारिकस कंपेस्ट्रिस, एगारिकस बाइस्पोरस, वॉर्वेरेलिया, वॉल्वेशिया, ये सारे पेडिस्ट्रॉ मशरूम, ये सारे मैंने एडिबल मशरूम बताए थे। फिर मैंने आपको टोड स्टूल बताया था, जिसमें मैंने आपको एमनीटा सिजेरिया के बारे में बताया था। फिर मैंने आपको एमनीटा मस्कले मस्केरा के बारे में बताया था। फिर मैंने आपको गायरोमिट्रा के बारे में बताया था। फिर मैंने आपको रस्ट में बताया था ट्रिटिकस गैमिनी, ट्रिटिकस पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिकाई के बारे में, प्रक्सीनिया ग्लूमेरम, प्रक्सीनिया स्ट्रीफॉर्मिस, पक्सीनिया रिकॉन्डिटा। फिर मैंने आपको बताया था हेलुसिनोजन मशरूम के बारे में, which is the Psilocybe mexicana. फिर मैंने आपको आर्मिलेरिया के बारे में बताया था, which is called as largest और हनी फंजाई। फिर मैंने आपको पफ मशरूम के बारे में, पफ बॉल के बारे में बताया था, which is the Lycoperdon obliosporum, ठीक है, ऑब्लिन ऑब्लिन ऑब्लोनजिस्पोरम, ठीक है। नेक्स्ट मैंने आपको बताया था ब्रैकेट फंजाई, जिसमें मैंने आपको पॉलीपोरस, फॉर्मिस और गैनोडर्मा के बारे में बताया था। आज मैं आपको समझाने वाली हूँ class Deuteromycetes के बारे में। This is the last class of the fungi, ठीक है। इसे हम लोग फंगस इम्परफेक्टाई कहते हैं, ठीक है। फंगस इम्परफेक्टाई कहने का कारण ये है कि इसके रिप्रोडक्शन में ना बच्चों थोड़ा सा लोचा है। एक्चुअली यहाँ पर क्लास में आ, लोगों को रिप्रोडक्शन के आधार पर समझ ही नहीं पा रहे थे कि इसको रखना कहाँ है। इसको Deuteromycetes में रखें, बेसिडियोमाइसिटीज में रखें, एस्कोमाइसिटीज में रखें, लोगों को ये समझ में आ ही नहीं रहा था। आई बात समझ में? इसलिए हम लोग इसको आज भी फंगस इम्परफेक्टाई के नाम से जानते हैं, ठीक है। हम लोग इसे फंगस इम्परफेक्ट क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता, जबकि ऑलमोस्ट हर फंगस में आपने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ा। इनके में एसेक्सुअल या वेजिटेटिव फेज ऑफ रिप्रोडक्शन ही होता है, ठीक है। आई बात समझ में? अब जो फंगस जिसे पहले हम लोगों ने Deuteromycetes का सोचा पर वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का था, हो रहा था, तो हमने अब उसको Deuteromycetes से अलग ही कर दिया। अब हम लोगों ने उसे फेंक दिया, भाई बेसिडियो में चले जाओ, एस्को में चले जाओ, पर ड्यूटीरो में तुम नहीं रह सकते, क्योंकि ड्यूटीरो में कौन रहता है, जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन सिर्फ करता है, ठीक है। Now, it is also possible that the asexual vegetative stage have been given one name under the Deuteromycetes. हो सकता है कि वो फंगस जो सिर्फ एसेक्सुअल करे और वेजिटेटिव करे उन्हें हम Deuteromycetes के अंदर रखें, और जो सेक्सुअल करे उसे हमें अनदर क्लास में भेजना पड़ेगा, it may be basidiomycetes और एस्कोमाइसिटीज, ठीक है। उसके बाद लोगों ने लिंकेज स्टैब्लिश किया, लिंकेज ऐसे स्टैब्लिश किया कि भैया जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है उसको Deuteromycetes से हटा दो, बेसिडियो या एस्को में भेज दो, ठीक है। ये पूरी लाइंस आपके NCERT की ही हैं, आई बात समझ में, इसमें कुछ भी मैंने अलग से नहीं लिया है। Now Deuteromycetes की परफेक्ट सेक्सुअल स्टेज अगर मैं बात करूं तो ये तब आइडेंटिफाई हुई जब इनको हम लोगों ने एस्कोमाइसिटीज या बेसिडियोमाइसिटीज में फेंक दिया। इसलिए आज Deuteromycetes में किसी भी प्रकार का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने वाला फंगस नहीं होता, ठीक है, ओके। और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहे हैं तो ऑब्वियसली इनके लिए कोई ना कोई स्पोर तो चाहिए ही, और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो जिस स्पोर से करते हैं उसका नाम है कोनिडिया। कोनिडिया से कौन करता है बताइए मुझे? पेनिसिलियम, एस्परजिलस, ये लोग, ठीक है। Some members are saprophytic but some of them are parasitic. कुछ कुछ जो होते हैं वो डेड एंड डिकेइंग मैटर से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं, तो कुछ दूसरों के ऊपर चढ़कर उनके अंदर घुसकर उनका दिमाग खराब करके उनसे न्यूट्रिशन लेते हैं, ठीक है। पर क्योंकि ये फंगस है तो इनके में एक प्रॉपर्टी तो होनी ही चाहिए जो कि होती है डीकम्पोजर की प्रॉपर्टी, कि भाई कोई भी कॉम्प्लेक्स चीज हो, एंजाइम निकालो, उसको सिंपल करो, जब वो सिंपल हो जाए तो उसके न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब कर लो, ठीक है, ओके। उसके बाद ये मिनरल रिसाइकलिंग में भी हेल्प करते हैं, मतलब कोई भी चीज़ सड़ी गली आपने ज़मीन में डाल दी ना, उसको वो गलाने में काम करते हैं, गलाओगे तो न्यूट्रिएंट मिलेंगे, न्यूट्रिएंट ज़मीन में मिक्स हो जाएंगे और फिर आपको पोषण मिलेगा, ठीक है। Now some of the example is what, Alternaria alternata, ठीक, मैंने जीनस और स्पीशीज दोनों बता दी। Next is Colletotrichum and third is Trichoderma, ठीक है। So these are the diseases, ये अल्टरनेरिया के इन्फेक्शन होते हैं। अल्टरनेरिया जो है ये देखो वीट सॉरी ग्राउंड नट के लीव्स में आपको ब्लैक ब्लैक स्पॉट दिखाई दे रहे हैं ना, ये अल्टरनेरिया के ही हैं। ये देखो अंदर से माइक्रोस्कोपिक आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। So this is the conidia या these are the spores of the Alternaria, ठीक है। आओ नेक्स्ट देखते हैं अपन लोग। उसके बाद आप लोग देखिए कि ये जो Deuteromycetes जो होते हैं ये कौन कौन सी बीमारियां कर सकते हैं। फर्स्ट ये जो बीमारी करते हैं वो होता है लीफ स्पॉट ऑफ राइस। आपको दिखाई दे रहा है, आपको yellow yellow brown brown colour के स्पॉट राइस में दिखाई दे रहे हैं। अगली बार कभी खेत में जाएं तो ऐसी अगर कोई आपको राइस की पत्तियां दिखे तो सामने वाले किसान को बोलो कि इसको काट दो, नहीं तो इसके स्पोर पूरा खेत तुम्हारा सत्यानाश कर देंगे, ठीक है। तो हेलमिंथियोस्पोरियम ओराइजी, ठीक है, ओके, ओराइजी मतलब चावल, okay, causes the leaf spot disease of the rice, commonly called as brown leaf spot of the rice, caused in the Bengal famine in 1942 और 43. एक्चुअली कहानी ये है कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद वैसे भी बंगाल के लोग जो होते हैं वो चावल बहुत ज़्यादा खाते हैं, ठीक है। तो फेमाइन का मतलब ही यही होता है कि भुखमरी, ठीक है। किसी भी देश में, किसी भी स्टेट में अगर भुखमरी आ जाए और लोग वहाँ से उस जगह को छोड़कर रेफ्यूजी हो जाएं, वहाँ से जाने लगे, तो it is called as famine, ठीक है। तो वर्ल्ड वॉर टू के बाद वैसे भी लोगों के पास खाने के लिए कम था, ठीक है। ऊपर से ये फंगल इन्फेक्शन जो है हेलमिंथियोस्पोरम that oryzae, इसने पूरे चावल के खेतों को खराब कर दिया, जिसलिए बंगाल के लोगों को कुछ खाने के लिए नहीं मिला और लोग वहां से मूव करने लगे, ठीक है, 1942 1943, ठीक है। नेक्स्ट जो बीमारी जिसको होती है which is the early blight, ठीक है। अर्ली ब्लाइट, जब भी आपको ब्लैक ब्लैक स्पॉट किसी प्लांट के पत्तियों में दिखें, अगर वो पोटैटो या टोमेटो है तो हमेशा ये याद रखिएगा कि एक्चुअली वो अल्टरनेरिया का इन्फेक्शन है, ठीक है। तो अल्टरनेरिया सोलनी ये कॉज करती है early blight of potato as well as tomato too. Leaves develop small oval brown spot, आपको दिखाई दे रहे हैं ये brown spot in the leaves of the potato, ठीक है। तो इसमें स्मॉल और ब्राउन स्पॉट होते हैं विद कंसेंट्रिक रिंग, ठीक है। इसके मतलब एक्चुअली ये रिंग रिंग आपको स्ट्रक्चर दिखाई देगा, मे बी ना दिखाई दे, पर black spot round round colour के आपको दिखाई देंगे, ठीक है। एक्चुअली ये क्या करते हैं कि पत्तियों से उनका न्यूट्रिशन खींचने लगते हैं। अब जब पत्तियों को न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा तो सड़ने लगेंगी, सड़कर गिर जाएंगी। ऐसे ही आपका आलू भी हो सकता है फिर, ठीक है ना। Next is the tikka disease. Tikka disease जो होता है ये ग्राउंडनट में होता है, मूंगफली में। आपको दिखाई दे रहा है कि स्टेम में भी हो गया है काला काला स्पॉट और पत्तियों में भी काले काले स्पॉट होते हैं। एक्चुअली ये सर्कोस्पोरा पर्सोनेटा की वजह से होता है, ठीक है। So this is the this is caused by the Cercospora personata. इसमें सर्कुलर जैसे देखिए डार्क डार्क राउंड राउंड आपको दिख रहे हैं, ठीक है, ब्लैकिश स्पॉट दिखाई देंगे ग्राउंड नट में। तो अगर आपको टोमेटो और पोटैटो में दिखाई दे रहे हैं, it is the late blight of potato. और अगर आपको ये ग्राउंड नट में दिखाई दे रहे हैं तो it is called tikka disease, ठीक है। ये आते हैं एग्जाम्पल, ठीक है। Next is red rot of the sugar cane, ठीक है। Red rot of sugar cane जो होता है ये होता है कोलियोट्राइकम की वजह से, ठीक है। रेड रॉट आप देख रहे हैं, लाल कलर की पट्टी बनी है शुगर केन के पत्तियों में, ठीक है। तो red rot of sugar cane, इसमें लाल पट्टी आपको दिखाई देगी या लाल डॉट भी आपको दिखाई दे सकते हैं। इवन ये बीमारी आपको गन्नों, जब जो गन्ने आते हैं ना घर पे, अगर वो लाल दिखाई दे रहा है, हमेशा याद रखिए कि गन्ना आपका ऑफ वाइट कलर का ही होना चाहिए। शुगर केन में अगर किसी भी प्रकार का रेड कलर दिखाई दे रहा है, इसका मतलब ये कि कोलियोट्राइकम का इन्फेक्शन उसमें हो चुका है, which is a type of deuteromycetes, ठीक है। नेक्स्ट इज, ध्यान से देखिए, नेक्स्ट इज विल्ट्स, ठीक है। विल्ट का मतलब होता है सड़ा देना किसी चीज को भी, ठीक है, सुखा देना, सड़ा देना, ठीक है। Many economically important plant like cotton, pigeon pea, ठीक है, show sudden sign of wilting due to the blockage of tracheary elements by growth of fungus, Fusarium, specially Fusarium oxysporum. So this is the culture of Fusarium oxysporum. आप देख रहे हैं कि ये फर जैसा सफेद कलर का दिखाई दे रहा है, ये जो, अ, इमेज है ये आपको दिखाई दे रही होगी, फर जैसा दिखाई देता है। तो अगर कभी आपको अपने पौधे, उनकी ग्रोथ अगर बंद होती हुई दिखाई दे रही है, कभी भी, कभी भी ऐसा हो सकता है, कभी भी अगर आपके पौधों की ग्रोथ आपको बंद होती हुई दिखाई दे रही है, इसका मतलब ये है कि उसमें कुछ ना कुछ तो गड़बड़ी है। एक्चुअली ये फंगस में भी आपको बाहर से दिखाई ना दे, पर एक्चुअली वो प्लांट के अंदर ही है, प्लांट के अंदर से पूरा न्यूट्रिशन खींचे जा रहे हैं, क्योंकि वो आपके प्लांट के फ्लोएम टिश्यूज में घुसे हुए हैं और जो भी प्लांट बेचारा खाना वाना सिंथेसाइज करता है, ट्रांसपोर्ट कर रहा है, वो वहां से लेते जा रहे हैं। और Fusarium oxysporum and Fusarium udum, udum is the very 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 important species of this, ठीक है। जैसे ring worm of the athlete foot, which is the, अब ये ह्यूमन एग्जांपल है, अ, Deuteromycetes का, which is the Trichophyton interdigitate. नाम से समझ में आ रहा है, इंटरडिजिटेट मतलब उंगलियों के बीच बीच में, इसे आप एथलीट फुट भी कहते हैं। जनरली ये उन लोगों को होता है जो बहुत ज़्यादा टाइट शूज़ पहनते हैं, जो बहुत ज़्यादा गीले जगह पे रहते हैं, या बहुत ज़्यादा मतलब कंजेस्टेड एरिया में रहते हैं, पानी वानी में रहते हैं, तो उनके बीच में ये इन्फेक्शन जो है फैल जाता है और उनकी उंगलियों के बीच के एरिया जो है वो सड़ना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। फिर उनको बोलते हैं कि भैया तुम ये क्रीम लगा लो, ये क्रीम लगा लो, बॉडेक्स मिक्सचर लगा लो, फलाना मिक्सचर लगा लो, तो धीरे धीरे उंगलियों के बीच सड़ना शुरू हो जाता है, बहुत दर्द, बहुत पेनफुल, रेड होता है। तो it is the infection of Trichophyton, uh, interdigitate, ठीक है। So this is all about some of the infection of the deuteromycetes, ठीक है। अब मैं आपको जितनी भी क्लासेस मैंने अभी तक आपको पढ़ाई, जितनी भी क्लासेस मैंने आपको पढ़ाई उनका एक कंपैरेटिव स्टडी बता रही हूं। How many classes we have studied in the lectures of the fungi? Phycomycetes, Ascomycetes, Basidiomycetes and Deuteromycetes, ठीक है। नाउ माइसीलियम फाइकोमाइसिटीज के अलावा सबका माइसीलियम सेप्टेट और ब्रांच्ड होता है, ठीक है। फाइकोमाइसिटीज का माइसीलियम सेप्टेट नहीं होता, इसका माइसीलियम लीनियर और सिनोसिटिक होता है, मतलब मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है, जबकि सबका माइसीलियम सेप्टेट भी होता है और ब्रांच्ड भी होता है, ठीक है, ओके। नाउ फाइकोमाइसिटीज जो होते हैं वो कौन-कौन से स्पोर प्रोड्यूस करते हैं एसेक्सुअली, ठीक है। एसेक्सुअली बेसिडियोमाइसिटीज को छोड़कर हर कोई एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाय प्लाज्मोगेमी पे सिर्फ बेसिडियोमाइसिटीज करता है, बाकी कोई भी ऐसा नहीं है जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ना करे। एवरी फंगस है ability to do the asexual reproduction, सिर्फ सेक्सुअल कौन करता है? बेसिडियोमाइसिटीज, ठीक है। तो एसेक्सुअल में फाइकोमाइसिटीज कौन कौन से स्पोर प्रोड्यूस करता है? दैट स्पोरेंजियोफोर और जूस्पोर, ठीक है। देखो स्पोरेंजियोफोर और जूस्पोर, ठीक है, ओके। नाउ एस्कोमाइसिटीज, आपने पेनिसिलियम एस्परजिलस का एग्जांपल पढ़ा तो क्या प्रोड्यूस किया था उसने? कोनिडिया, ठीक है। और Deuteromycetes का अभी आज ही के लेक्चर में मैंने आपको बताया कोनिडिया, जबकि बेसिडियोमाइसिटीज तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता ही नहीं है, तो कोई टेंशन ही नहीं है, ठीक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में फाइकोमाइसिटीज जाइगोस्पोर, क्योंकि इसके अंदर आप लोगों ने दो ग्रुप पढ़े थे ना फाइकोमाइसिटीज क्लास के अंदर, इसको इसके अंदर आपको मैंने जाइगोमाइसिटीज पढ़ाया था और उस ऊमाइसिटीज पढ़ाया था। तो जाइगोमाइसिटीज सेक्सुअली कौन सा प्रोड्यूस करता है स्पोर? जाइगोस्पोर। और ऊमाइसिटीज कौन सा प्रोड्यूस करता है? ऊस्पोर। एस्कोमाइसिटीज नाम से ही काम समझ में आ रहा है भाई साहब कि कौन सा सेक्सुअल स्पोर प्रोड्यूस करेगा, एस्कोस्पोर। बेसिडियोमाइसिटीज अभी लास्ट लेक्चर में पढ़ाया था मैंने आपको बेसिडियोस्पोर। Deuteromycetes सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता ही नहीं है, that is why it is called as fungus imperfecti. अगर Deuteromycetes के अंदर तुमने कोई फंगस रखा और अगर वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है तो या तो तुम इसको दे दो या तो तुम उसको दे दो, तुम नहीं रख सकते क्योंकि तुम्हारे अंदर कौन रहेगा जो ये सेक्सुअल करता है। फ्रूटिंग बॉडीज, फ्रूटिंग बॉडीज वो स्ट्रक्चर होते हैं जिसके अंदर स्पोर समाये रहते हैं, ठीक है। तो फ्रूटिंग बॉडी किसके किसके अंदर होती है भाई? हम लोगों ने कहाँ कहाँ पढ़ा है? हमने बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर पढ़ा है कि वो जो छाता रहता है उसके अंदर स्पोर रहते हैं, तो वहां पढ़ा। फिर हम लोगों ने पढ़ा एस्कोमाइसिटीज के अंदर एस्कस जो रहता है उसके अंदर रहते हैं, जबकि तुमने जाइगोमाइसिटीज और ऊमाइसिटीज के अंदर नहीं पढ़ा, उनके स्पोर बाहर ही रहते हैं, ठीक है। तो फ्रूटिंग बॉडी जिसके अंदर स्पोर रहते हैं वो नहीं रहते हैं फाइकोमाइसिटीज में, जबकि एस्को और बेसिडियो में रहते हैं।
और Deuteromycetes में भी नहीं रहते हैं। So this is all about the classes of the fungi and some major differences in between the classes in these four classes. Please take the screenshot of this, जो स्क्रीनशॉट ऑफ दिस स्लाइड, ताकि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल सके। In the next class I will tell you something more about and more interesting about the fungi, ताकि आपके कंपटीशन जो आप देने वाले हैं उसमें और ज़्यादा आप तगड़े हो सके। So see you in the next class. Next class में मिलते हैं एक अगले एडवेंचर के साथ। Thank you so much.